प्रणाम सभी को, राम राम। मेरे हाथ में जो आप ये दो पुस्तकें देख रहे हैं, एक का नाम सर्वजन सुखाय है और दूसरी है सर्वजन हिताय। पहली बार हमारे सनातन धर्म का एक ऐसा, मतलब हम लोग एक उद्देश्य लेकर चल रहे हैं कि सनातन धर्म और आगे तक पहुंचे, इसीलिए ये दोनों ग्रंथ हैं और दोनों हिंदी में, और इन दोनों किताबों में पहली बार हिंदी में पूजा की विधि आप खुद ब खुद पढ़कर अपने घर पर कर सकते हैं। और अगर कुछ भी आपको ऐसा कुछ आप काम शुरू करने जा रहे हैं, आपने अपना घर बनाया है, घर बनाने जा रहे हैं, वो सारी विधि इस किताब में लिखी है और वो भी हिंदी में। इसके अलावा जिनको ज्योतिष में काफ़ी इंटरेस्ट है, दिलचस्पी है, वो भी ज्योतिष के बारे में जान सकते हैं और बड़े ही सरल भाषा में हिंदी में पहली बार ये ग्रंथ सामने आया है और इन्हें लिखा है Prof Vishwamurti Shastri जी ने, जो कि पद्मश्री हैं। और मैं इनका धन्यवाद करूंगा कि एक बार फिर से सनातन धर्म को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने अपना योगदान दिया है। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ये भी बताना चाहूँगा, ये दोनों पुस्तकें जो हैं, खुद एलजी मनोज सिन्हा जी ने इन किताबों का जो है विमोचन किया और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा इस बुक को पढ़ें। इस बुक को लेने के लिए या तो आप प्रोफेसर साहब से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं पूरी डिटेल कैप्शन में लिख दूंगा, या फिर जम्मू का बड़ा प्रसिद्ध पंचबख्तर मंदिर है, जिसे आप रुपए वाला मंदिर कहते हैं, वहाँ पर भी अवेलेबल है। कटरा में जो भी श्राइन बोर्ड की दुकानें हैं वहाँ पर भी मिलेगी, और साथ ही में स्पिरिचुअल सेंटर कटरा है वहाँ पर भी मिलेगा, और कुछ और दुकानें भी हैं वहाँ पर भी मिलेंगी, वो शास्त्री जी आपको बताएंगे। लेकिन मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि आप लोग इन किताबों को ज़रूर पढ़ें और सनातन धर्म को आगे बढ़ाएं। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने पहली बार हिंदी में इस तरह का ग्रंथ लिखा है। आप इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे जो भी दर्शक सुन रहे हैं।
ठीक। यम प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया सहसा विनेदु तम सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोस्मि। सभी श्रोताओं, आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत, आपका अभिनंदन। जैसे कि आपको श्री आशीष कोहली जी ने कहा, इन पुस्तकों का मैं संक्षिप्त रूप से आपको परिचय दूं। इन पुस्तकों को लिखने की आवश्यकता क्या पड़ी और क्यों मैंने ये लिखी। वास्तव में समाज में बहुत से लोग ऐसे थे जो कहते थे कि भाई हम पूजा करना चाहते हैं, कहीं हम गलत ना कर जाएं, कहीं हम उस अच्छाई के बजाय कोई बुरा हमारे पर असर ना हो, इसलिए कोई आप ऐसा हमको बतलाइए कोई रास्ता कि हम पूजा ठीक प्रकार से कर सकें। उसके साथ साथ फिर उन्होंने कहा कि भाई हम लोग मुहूर्त पूछते हैं, कहीं यात्रा में जाने के लिए मुहूर्त पूछते हैं, कई अन्य प्रकार के कार्य सिद्धि के लिए मुहूर्त पूछते हैं, मकान बनाने के लिए मुहूर्त पूछते हैं, तो हमें स्वयं उसका कोई किसी प्रकार का ज्ञान नहीं। और पंडित जी पुस्तक जो है ये वास्तव में पंडितों के लिए नहीं लिखी है, ये आम जनता के लिए, जो हिंदी पढ़ी लिखी जो जनता है उस जनता के लिए ये दोनों पुस्तकें लिखी हैं। और इन पुस्तकों में बहुत कुछ विषय ऐसे हैं कि कई पुस्तकें पढ़ने के बाद उन जो आप कुछ ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो इन पुस्तकों, दो पुस्तकों को पढ़ने से जो सर्वजन हिताय पुस्तक है उसमें ज्योतिष का सामान्य ज्ञान आप प्राप्त कर सकते हैं। जो सर्वजन सुखाय पुस्तक है उसमें इसका पूजा की सब प्रकार की विधियाँ जान सकते हैं। और केवल मैं जो कह रहा हूँ इतना ही नहीं है, इनमें बहुत प्रकार का ज्ञान, जैसे आप ये समझ लीजिए कि आपने शिलान्यास करना है तो शिलान्यास करते समय कौन सी दिशा सुरक्षित है, कौन सा सुरक्षित क्षेत्र है जिस दिशा पर हम शिलान्यास करें। और क्योंकि वास्तु के द्वारा जो सर्प है, सर्प चारों दिशाओं में घूमता, चाहे तीन दिशाओं में घूमा रहता है, एक दिशा कोण जो है वो खाली रहती है, तो वो वहाँ पर तीन तीन महीने जिस दिशा में सर्प का मुख है या सर्प का पेट है या सर्प की पूंछ है, तो वहाँ पर यदि आप गैंती से प्रहार करेंगे या किसी प्रकार से हथौड़े से प्रहार करेंगे तो वो आपके लिए बहुत अरिष्टकारक होगा, अच्छा नहीं होगा। और दूसरा ये है कि जब आप शिलान्यास, केवल मकान शिलान्यास करने की बात ये नहीं है, आपने प्लाट भी साफ करना है तो प्लाट किस दिशा से शुरू करें साफ करना, तो वो सुरक्षित क्षेत्र जो है उस दिशा से प्लाट सफाई करना। यदि घर में और आप कोई और कोई किसी प्रकार का काम कर रहे हैं या कोई मान लो भाई लेंटर डाल रहे हैं या कोई जो वाइट वाश करवा रहे हैं, तो जो सुरक्षित क्षेत्र है उस दिशा से शुरू करवा दीजिए, तो आपके काम में बड़ी सुविधा होगी और आपके काम में कोई विघ्न बाधा जो है वो उपस्थित नहीं होगी। ये उन लोगों को ये पुस्तक समर्पित है जिन लोगों ने ये जिज्ञासा जानने की इच्छा की है। दोनों पुस्तकें ये ज्योतिष के सामान्य ज्ञान से ओतप्रोत हैं। और मैंने ये बार बार कहा है कि जो ज्योतिष के दिग्गज लोग हैं, बड़े लोग हैं, उनके लिए ये पुस्तकें नहीं, और जो पंडित जो हैं, जो पूजा का विधि विधान करवाते हैं, उनके लिए ये पुस्तकें नहीं। ये मुझे इतना इतने इतनी मैं आशा ज़रूर रखता हूँ कि वे पंडित भी, वे ज्योतिषी भी इससे कुछ न कुछ ज्ञान अवश्य ही प्राप्त करेंगे। लेकिन साधारण जनता, सामाजिक जो जनता है, उनके लिए, क्योंकि अपनी पूजा को करना, अपनी पूजा का ध्यान करना, दूसरे के धर्म के प्रति नहीं देखना, अपने धर्म के प्रति आस्था रखना, ये हमारा बड़ा विशेष दायित्व तो बनता है। तो जो सर्वजन सुखाय पुस्तक है, इसमें पूजा की विधियाँ बतलाई हुई हैं, इसमें ध्यान की विधि बतलाई हुई है कि भाई ध्यान की पाँच छः सात सीढ़ियाँ बताई हैं कि आप ध्यान लगाएंगे, आपकी आंखें कभी बंद होती हैं, कभी नहीं खुल होती हैं, और उसके बाद आंखें बंद करने का अभ्यास हो गया तो फिर जब आंखें बंद कर दी, मन आपका भटकता रहता है, कभी बम्बई चला जाता है, दिल्ली दोस्त मित्रों में, बाज़ारों में घूमते, तो उसको नियंत्रण करने के लिए एक विधियाँ बतलाई हुई हैं कि किस किस प्रकार से आप एक एक पौड़ी को चढ़ते जाइए और इस प्रकार काम करते जाइए तो आपका ध्यान जो है वो एक अंतिम सीढ़ी पर चले जाएगा। और जो ये आज्ञा चक्र है जहाँ पर हम तिलक लगाते हैं, तिलक आज्ञा चक्र की ही हम पूजा करते हैं। ये ज्ञान चक्षु है, ज्ञान चक्षु की ही पूजा करने के लिए हम तिलक लगाते हैं। तो इस इस जहाँ तक आप पहुँच जाएंगे तो आपका ध्यान जो है वो एक ठीक प्रकार से लगना प्रारंभ हो जाएगा। और उसी उसी आज्ञा चक्र में ही आपको वो बिंदु जो है वो बहुत बड़ा दिखाई देगा, रोशनी स्वरूप, प्रकाश स्वरूप बिंदु दिखाई देगा। और उस प्रकाश में आपका जो इष्ट है, देवता है, वो आपको उसके दर्शन होंगे। लेकिन अब पहले ध्यान जो है वो देने की ये बड़ी आवश्यकता है। यहाँ पर गुरु क्या होता है, गुरु शब्द का अर्थ क्या है, गायत्री क्या है, गायत्री शब्द का अर्थ क्या है, गणेश क्या है, गणेश की पूजा का महत्व क्या है, और विष्णु, दुर्गा, ये शंकर भगवान, सूर्य भगवान, सूर्य तो हमारे प्रत्यक्ष देवता हैं वो भी, ये क्योंकि आरोग्यार्थे भास्करम इच्छेत, जब हमारा शरीर रोग से ग्रस्त हो जाता है तो उस समय इसकी पूजा करना, सूर्य की पूजा करना बहुत आवश्यक है। मैं इसके लिए आपको कुछ बातें बतलाता कि किन किन लोगों ने किस किस प्रकार से उस पूजा से, लेकिन समय जो है वो अधिक हो जाएगा। मैं संक्षिप्त रूप से आपको बतला रहा हूँ। और उसके साथ साथ आप शुरू से पूजा करेंगे। पूजा करने में जो बड़े से बड़ा यज्ञ होगा या बड़ी सी बड़ी पूजा होगी, क्रम उसका वही रहेगा। उसमें आवाहन है, पाद्य है, अर्घ्य है, आचमन है, स्नान है, वस्त्र है, वो सारा का सारी पूजा विधान वही रहे। लेकिन वहाँ पर मंत्र जो है वो पंडित और अलग अलग प्रकार से मंत्र बोलते हैं। यहाँ पर एक ही मंत्र के माध्यम से, जैसे ओम नमः शिवाय है या ओम गंग गणपतये नमः है या गणेशाय है, उसी से मैं आपको आवाहन कर, आपका आवाहन करता हूँ, आप मेरी पूजा में सम्मिलित हो जाए। ये मैं आपको अर्घ्य समर्पित करता हूँ, आप इस अर्घ्य को समर्पित कर लीजिए। मैं आपको पैर धोने के लिए जल समर्पित करता हूँ, आप पैर धोने जल समर्पित लीजिए। मैं आपको स्नान करवाता हूँ या पंचामृत स्नान कर, ये उसी एक मंत्र से। उसके बाद उस मंत्र का जप जितना जितनी शक्ति के साथ आप कर सकते हैं उस मंत्र का जप कीजिए। अंत में आप देवता की आरती कीजिए और आरती कर करके उस देवता को प्रसन्न करें। और ये इस प्रकार के यदि आप करेंगे, समाज का कोई भी व्यक्ति किसी प्रकार से भी व्यक्ति अपनी पूजा करना चाहता है तो हिंदी में लिखा हुआ ये प्रथम ग्रंथ है, आप इससे बिल्कुल लाभान्वित होंगे। लेकिन एक ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि पूजा के लिए हमारे भाव जो हैं वो बिल्कुल स्वच्छ होने चाहिए, हमारी बुद्धि जो है वो बिल्कुल स्वच्छ होनी चाहिए। वातावरण जिस जगह पर हम पूजा कर रहे हैं वहाँ पर हमारे वातावरण बिल्कुल ठीक होना चाहिए, सामग्री बिल्कुल स्वच्छ होनी चाहिए, हमारे वस्त्र जो हैं वो बिल्कुल स्वच्छ होने चाहिए। उसके बाद हम देवता का सामने चित्र लगा करके जिस देवता की आप पूजा कर रहे हैं उसकी पूजा करेंगे। निश्चित रूप से आप उस उस फल को आप अपने, अपनी उन्नति के लिए कर रहे हैं, संतान की उन्नति के लिए कर रहे हैं, या और अन्य अन्य कोई किसी प्रकार के रोग को दूर करने के लिए करें। मैंने अलग अलग लिखा हुआ है वहाँ पर सारा पुस्तक में कि रोग को दूर करने के लिए ये मंत्र है। और वहाँ पर जैसे कि मैंने अभी मैं आशीष कोहली जी से बात कर रहा था, तो ये सभी देवताओं के पाँच पाँच सात सात दस दस मंत्र दिए हुए हैं, उनमें जो आप मंत्र आपको अच्छा लगे उस मंत्र के माध्यम से आप पूजा कर सकते हैं, उस मंत्र के आप जप कर सकते हैं। और उस, उसको और आप दिन प्रतिदिन जब आगे बढ़ेंगे आप, आपको निश्चित रूप से ये लाभ प्राप्त होगा और आपका वातावरण पवित्र होगा और हमारे समाज का वातावरण पवित्र होगा। क्योंकि जब हम, मैं जाता हूँ किसी के घर में पूजा कराने के लिए, कोई पंडित जाते हैं तो ठीक है, वो अपनी विधि विधान से वो पूजा करवाएंगे, लेकिन सामान्य लोग जहाँ हिंदी पढ़े लिखे लोग, सारे लोग जो हैं वो नहीं करवा सकते पूजा, चाहे वो दीपावली की पूजा है। अब हम ये बर्थडे मनाते हैं, जन्मदिन मनाते हैं, तो जन्मदिन के समय में भी क्या होता है कि भाई हम नहीं कुछ कहते, अच्छा ठीक है हम केक काट लेते हैं, तो पाश्चात्य सभ्यता को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं। वहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कि वहाँ पर इतनी सुपारी रखिए और वहाँ पर ये इसका पूजन कीजिए, सप्त ऋषियों का पूजन कीजिए, सप्त चिरंजीवियों को, अश्वत्थामा, बलि, व्यास, हनुमान, विभीषण, कृपाचार्य और परशुराम का पूजन कीजिए, और उसके बाद फिर मार्कंडेय ऋषि का पूजन कीजिए। और वो सारा लिखा हुआ है भी इसी प्रकार से गणेश को स्मरण करके, इनका पूजन करके, इनको तिल के चावल पुष्प समर्पित करके और ध्यान से फिर आप बच्चे को अपना आशीर्वाद दीजिए। और वहाँ पर तिल और गुड़ और दूध, दूध में तिल डाले और गुड़ डाला और उस पर लिखा हुआ है कि भाई सगुड़म तिल सम्मिश्रम अंजल्यर्धमितम पयः मार्कंडेयाद वरम लब्ध्वा पिबामि। तो अपने मार्कंडेय की पूजा, वर्ष ग्रंथि पूजा जो है वो बड़ी प्रकार से आप अपने घर में स्वयं कर सकते हैं, और यदि पंडित की सुविधा आपको है तो पंडित को बुला करके भी कर सकते हैं।
शास्त्री जी, एक तो बड़ा अच्छा है कि पूरा सरल भाषा में आपने इसमें लिखा है। मैं इसमें एक चीज़ और देख रहा था कि मरणोपरांत कई सारी विधियाँ होती हैं जिसमें लोग बड़े परेशान रहते हैं और ऐसी कोई किताब भी नहीं है जिसके अंदर ये चीज़ें लिखी हों, तो वो भी उसका भी आपने इसमें जिक्र किया, उसका थोड़ा सा बताएंगे जो लोग वीडियो देख रहे हैं कि किसी घर में अगर ऐसी कोई, ऐसी कोई स्थिति बन जाती है तो वो किस तरह से उन चीज़ों
हाँ, हाँ, हाँ। ये आपने आशीष जी बहुत अच्छा पूछा और इसमें ये भी मैंने लिखा है और बहुत संक्षिप्त नहीं, अत्यंत संक्षिप्त रूप से आठ दस पेज में सारा का सारा। यद्यपि हमारे ग्रंथ जो हैं बहुत बड़े हैं, विस्तार से कोई विधान करना चाहे और अलग तो उसमें कई प्रकार की हमारी विधि जो है वो बताई हुई है, पंडित लोग करवाते भी हैं। इस समय क्या है कि जो मरण विधि है उसको अंत्येष्टि कहते हैं या और्ध्वदैहिक क्रिया कहते हैं, उसको कराने वाले लोग जो हैं बहुत कम। ऐसी बात नहीं कि हैं नहीं है, हैं तो सही, लेकिन बहुत कम है और वो सारे सब सारे समाज को उपलब्ध नहीं हो पाते अपने समय समय पर। और इतना बड़ा समाज, इतने बड़े समाज में कई तरह की लोग जो हैं वो उस क्रिया के अभाव में ऐसे ही संस्कार कर देते हैं, वो एक बड़ी बात है। मुझे कुछ लोगों ने, कुछ विशेष लोगों ने, जहाँ आप ये समझ लीजिए मतलब कि बीजेपी के ही कुछ लोगों ने मुझे कहा या दूसरे लोगों ने भी ये कहा कि ये अंत्येष्टि संस्कार जो है ये अत्यंत संक्षिप्त रूप से कुछ कैसा किया जाए, यदि आचार्य जी न भी मिले, आचार्य न भी मिले तो भी कोई सामान्य जन जो है वो उस उस इतिवृत्त को, उस उस काम को वो संक्षिप्त रूप से करवा दे। तो मैंने ऐसा किया है कि मरण से लेकर के, मरण जिस समय मरणासन्न आदमी हो जाए, मरण के मरने मरने पर तैयार है, तो उस समय क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सारा का सारा पहले लिखा है। दूसरे लोग, घर के लोग जो हैं उसके लिए क्या करें क्या नहीं करें, वो भी सारा लिखा हुआ है। उसके बाद जब वो समाप्त प्राय हो जाए तो किस चीज़ का पाठ करना है, क्या करने, वो भी सारा लिखा हुआ है। उसके बाद पहला पिंड मरण स्थान पर दिया जाता है, द्वार पर उसके बाद दूसरा पिंड दिया जाता है, उसके बाद चतुर में पिंड दिया जाता है। तो ये उस जितने पिंड दिए जाते हैं उन पिंडों के नाम लिखे हुए हैं। हिंदी पिंडों का नाम लिख करके हिंदी में भी ये फलाना खेचर पिंड है या भूत नामक का पिंड है या फलाना पिंड है, तो ये वहाँ पर पिंड दिए। उसके बाद जब वहाँ पर चिता के पास चले जाते हैं तो वहाँ पर भी वो सारा लिखी हुई है। और एक लोम अभ्यादि होम है, यदि कोई कर सकें तो उस समय, क्योंकि आचार्य जो हैं जिनको पता है तो वो तो करवाते ही हैं, लेकिन आम जन जो है वो उसको उसमें लिखा हुआ है कि लोम अभ्यास स्वाहा, त्वचे स्वाहा, त्वचे स्वाहा, लोहिताय स्वाहा, इस प्रकार से कई मंत्र जो हैं थोड़े, तो उनके एक तो ये होता है भी लोग उसी अग्नि में आहुति दे देते हैं या फिर कफन का वो मुंह पर कफन जो है वो उसको फाड़ करके और मुंह में हवन करते हैं, वो लोम अभ्यादि होम ये दिया जाता है। तो उसमें वो दोनों विधि जो है वो करते हैं लोग, तो उसमें वो करें। उसके बाद ये जब हो जाए, उसके बाद हम जो एक बर्तन लेते हैं उसमें वो लगा लेते हैं धागा वगैरह लगा करके उसमें पानी डाल करके वो पानी दिन दिन रात जो है वो चलता रहता है। वो उस मरा हुआ जो प्राणी है वो दस दिन तक वहीं पर रहता है। और जो हम कहते हैं ना भी इसके साथ शोध है या इसका शौच है जी इसके साथ, तो दस दस दिन तक वो प्राणी वहीं पर रहता है उसके, क्योंकि वो प्रेत है और वो प्रेत की जो जो एक बात है वो वहाँ पर उसके साथ फिर हम स्पर्श नहीं करते आगे दूसरे दूसरे लोगों के साथ। कोई हमारे घर में यदि जो जिस घर में कोई मृत्यु हुई हो वहाँ पर एक तो मैं आशीष जी से कहूँगा कि एक हमारी बड़ी प्रथा चल चली है, जिस जगह पर प्राणी मर गया है और हम केवल शोक करने के लिए जाएं, वहाँ पर चाय और पानी जो है वो हम ना पिएं तो अच्छी बात है। लोग चाय ले आते हैं, पानी ले आते हैं, लेकिन उस घर में पानी पीना जब तक उसकी शुद्ध नहीं होता तब तक वो नहीं लिखा हुआ है। लेकिन अब जनता जो है वो इस प्रकार से खुद ही समझे कि दस दिन तक उसकी आत्मा जो है वो उसी घर में है और वो प्रेत है, और उस प्रेत से जो एक घर है उसमें उसमें हमें पानी नहीं पीना चाहिए। हाँ, उनको पानी पीने का अधिकार या शास्त्र में जो लिखा हुआ है वो उन लोगों के लिए जो अपने शरीर के हैं, अपने गोत्र के हैं, अपने कुल के हैं, वो सारे इकट्ठे होकर के वहाँ पर पानी पिए। उसके बाद फिर मैंने वहाँ पर यह भी लिखा है कि रात को जब लोग आते हैं सोने के लिए, रात कटाने के लिए, वो केवल रात कटाने के लिए कोई डर शर की बात नहीं होती है। वहाँ पर वहाँ पर रात कटाने के लिए जो आते हैं तो वो वो जो दीपक जला हुआ है, जहाँ पर जिस समय आदमी मरा, मरते हुए उसके हाथ से दीपक स्पर्श करवाया और दीपक जो है वो वहाँ पर दस दिन तक वहाँ रहेगा और उसी की रक्षा के लिए, क्योंकि ये मृत प्राणी की जो आत्मा है वो उस दीपक में, ये ज्योत जहाँ से गई तो उस ज्योत में जली गई। दस दिन तक ये जहाँ रहेगी, दसवें दिन सारे प्रातःकाल जल्दी सूरज से चढ़ने से पहले पहले इकट्ठे होते हैं पाँच सात लोग, और चाहे वो अंधी बाज चक्र कोई भी किसी प्रकार का हो तो वो बड़ी एक आराम से उसको दीपक को नदी पर ले जाते हैं, या बड़े वृक्ष हो कोई बड़ी वृक्ष पर ले जाते हैं, या नदी पर इस प्रकार का ऐसा कोई समतल कोई बर्तन ले करके उसमें दीपक रख देते हैं, उसको प्रवाहित करते हैं। उसका मतलब यह है कि भी यहाँ जो शरीर से निकलने वाली जो ज्योति है वो उस दीवे में रही दस दिन तक। अब आज दसवें दिन में इस ये दीपक की जो आत्मा है वो सूरज से मिल गई, वो महाज्योति के साथ मिल गई। तो एक तो ये इसका इसके लिए ये है। तो ये सारा का सारा विवरण। उसके बाद मासिक श्राद्ध कैसे किए जाते हैं, लोग कहते हैं भी महीने महीने के बाद मासिक श्राद्ध कर लो, लेकिन महीने के बाद नहीं, उसके अलग अलग क्रम हैं। वो पुस्तक को पढ़ने पर आप स्वयं देख लेंगे कि भाई कौन सा श्राद्ध किस समय करना चाहिए। ये सोलह श्राद्ध होते हैं और सोलह श्राद्ध जो है वो महीने में यदि हम एक करें तो बारह होते हैं, फिर सोलह नहीं हो पाएंगे, तो शास्त्र की विधि वो तब भी नहीं हो पाएगी। इसलिए उन श्राद्धों को भी हम भली प्रकार से उसी दिशा के आधार पर हम करें। और फिर उसके बाद लास्ट में जब क्रिया हो गई, और जिसको हम कर्म भी बोलते हैं, क्रिया हो गई, कर्म के साथ साथ फिर सपिंडीकरण होता है। तो सपिंडीकरण जो होता है, जो प्रेत पिंड होता है, प्रेत पिंड के तीन भाग करते हैं। तीन भागों करने के बाद वो पितामह, प्रपितामह, वृद्ध प्रपितामह, इस प्रकार से उनके साथ सम्मेलन करके तीनों के भागों को मिला करके वो सपिंडी। अब जब सपिंडीकरण हो गया तो जो जो मृत प्राणी है उसकी जो प्रेत की जो जोनी थी वो प्रेतत्व से विमुक्त हो गया और आगे चला गया। उसके बाद ये जहाँ पर बहुत बहुत बड़ी सोचने वाली बात है, सोलह पिंड एक बार होते हैं, सोलह पिंड एक बार होते हैं, सोलह पिंड एक, तो इस प्रकार से कितने गुणों से युक्त जो परमात्मा प्रभु हैं, उन परमात्मा प्रभु तक ही इस जीव को पहुंचाने का चेष्टा जो है वो की गई है। इसलिए इसे जो जो हमारा जो पूजा से संबंधित ग्रंथ है या ये ज्योतिष से संबंधित जो ग्रंथ है, इनमें ऐसी ऐसी जानकारियाँ दी हुई हैं कि जो आज ऐसी बात नहीं है, शास्त्रों में सब कुछ मिलता है, सब जगहों से मिलता है, लेकिन पढ़ने की आवश्यकता है या उसको इकट्ठा करने की आवश्यकता है। और ये उन उस ऐसी ऐसे लोगों के लिए ये पुस्तकें लिखी गई जो पूजा की विधियों को नहीं जानते, ज्योतिष की विधियों को नहीं जानते, अपनी राशि बनाना नहीं जानते, दूसरे की राशि को बनाना नहीं जानते। इस समय क्या हो रहा है, हमारी राशि मेष वृष मिथुन करके राशियों का स्वरूप क्या है, उनका कैसा स्वभाव होता है, किस प्रकार से है, ग्रह ग्रहों की स्थिति क्या है, ग्रहों का उपाय क्या है, और कौन कौन से ग्रहों के मंत्र हैं और किस ग्रहों के कौन कौन से उपाय करने पर हम शांति को अनुभव कर सकते हैं। ये सारा का सारा आशीष जी इन पुस्तकों में दिया हुआ है। लोग इससे लाभान्वित होंगे, बिल्कुल लाभान्वित होंगे। श्रद्धा से, विधि से और सपर्या से इसको यदि करेंगे तो भावना सबसे, पूजा में सबसे बड़ी है भावना। भावो ही विद्यते देवः, और भाव में ही देवता होता है। और जब ये भावना नहीं है तो फिर ऐसे काष्ठ की लकड़ी है, काष्ठ काष्ठ की मूर्ति है, लकड़ी की मूर्ति है या और कोई मिट्टी की मूर्ति है, अगर भाव नहीं है तो फिर वो, वो उस कुछ कुछ भी नहीं है। इसलिए न भावे न बिना सर्वम यंत्र मंत्र फलप्रदा, भाव के बिना यंत्र मंत्र और देवता जो है ये फल नहीं देते। भावना अपने श्रेष्ठ रखिए और भावना श्रेष्ठ के साथ साथ आप अपने कार्य को, अपनी पूजा को आगे बढ़ाइए। फिर देखिए निश्चित रूप से आप उन अच्छे फलों को जिसके लिए आप काम कर रहे हैं वो फलों को प्राप्त करेंगे। और
शास्त्री जी, एक तो थोड़ा सा आप ये भी बता दें कि ये किताब कहाँ कहाँ से मिलेगी, और दूसरा एलजी साहब ने भी इस किताब को का विमोचन किया और आपके साथ कई लोग गए भी थे।
हाँ, ये आपने बहुत ही बहुत ही बढ़िया बात ये कही। और ये ये हमारे जो आदरणीय माननीय जो हमारे मनोज सिन्हा जी हैं, गवर्नर साहब हैं, और उन्होंने एक तो सबसे प्रसन्नता की बात ये थी कि उन्होंने सहर्ष इस पुस्तक को लोकार्पण करने के लिए समय दिया और आप भी उसमें थे। तो उस समय मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा था कि जहाँ पर गण्यमान्य व्यक्ति हमारे ख़ास करके अमरनाथ श्राइन बोर्ड के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं जो डॉक्टर मनदीप भंडारी साहब, तो वो भी वहाँ पर उपस्थित थे और वो इस समय प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी हैं। और जो वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के जो अंशुल गर्ग जी हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, वो भी वहाँ पर उपस्थित थे। और जज हमारे सुरेश शर्मा जी हैं, वो वहाँ पर उपस्थित थे। और अन्य डॉक्टर निर्मल विनोद या दूसरे प्रोफेसर जे राम बहादुर शुक्ल, प्रकाश शास्त्री इत्यादि बहुत से लोग, हाँ, सुधांशु शर्मा जी, हाँ, जहाँ और बहुत से लोग वहाँ पर उपस्थित थे और जिनकी देख रेख में हमारे राज्यपाल जी ने ये इस पुस्तक का विमोचन किया और इस पुस्तक की प्रशंसा भी की कि जो लोग हिंदी पढ़े लिखे हैं और जो लोग पूजा करने की विधि जानते हैं, ज्योतिष की विधि जान करना जानते हैं। ज्योतिष का मतलब ये नहीं कि हमने कोई प्रश्न लगाना है या कोई टिपड़े, अपने ज्ञान के लिए ग्रह क्या होता है मेरी कुंडली में। अब एक दो तीन चार पाँच बारह तक तो संख्या सभी जानते हैं और उन बारह संख्याओं में ही वही राशि हैं, वही ग्रह हैं और वही सब कुछ है। वो किस किस प्रकार से कैसा होता है तो उन बातों को सभी प्रकार से जान लेते हैं। तो मैं उन उन सभी का उन सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। डॉक्टर भूषण कुमार बसोली जी से आए आए हुए थे, डॉक्टर विजेंद्र प्रकाश शर्मा थे और ये निर्मल मनोज जी थे, प्रवीण कुमार शास्त्री थे। तो इस प्रकार के आदमी व्यक्ति जो थे वो वहाँ पर उपस्थित थे और बड़ी गरिमापूर्ण इस प्रकार की बात रही कि श्राइन बोर्ड के जो दोनों श्राइन बोर्डों के सीईओ और प्रिंसिपल सेक्रेटरी वहाँ पर थे और आप वहाँ पर थे, एक जेके चैनल के भी प्रतिनिधि कर रहे थे। तो मैं उन सबको बहुत बहुत बधाई देता हूँ और उनका आभार व्यक्त करता हूँ कि इस कार्यक्रम में वे आए और इस कार्यक्रम को और ज़्यादा आगे बढ़ाया और इस कार्यक्रम की गुणवत्ता को, इसकी गरिमा को और ज़्यादा बढ़ाया। मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और हमारे जो एलजी साहब हैं, गवर्नर साहब हैं, मैं उनकी उनका ऋणी हूँ कि उन्होंने अपना ये समय दिया पुस्तक विमोचन करने के लिए। वो अत्यंत कार्यव्यस्त रहते हैं, कार्यव्यस्त होते हुए भी समय निकाल करके मुझे उन्होंने इस प्रकार से कहा, तो मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ उनका, धन्यवाद। और और कोई इसमें जी मैंने पहले ही कह दिया है कि ये हिंदी जानने वालों के लिए नहीं ये पुस्तक है, ये सभी नहीं, हिंदी जानने वालों के लिए ही ये पुस्तक है। जो उसके इधर जो लोग हैं, पंडितों के लिए मैंने लिखा है कि वो तो विधियाँ जानते हैं, पूजा कराने की विधि भी जानते हैं, तो उनके लिए ये पुस्तक नहीं, लेकिन सामान्य जन जो है, सामान्य सामाजिक लोग जो हैं, ये पूजा की विधियों को जानें, ज्योतिष के सामान्य ज्ञान को जानें। इसी के ऊपर वेद जो हैं, वेद यज्ञों के लिए प्रवृत्त हुए हैं और यज्ञ जो यज्ञ की विधियाँ जो हैं वो सारी ज्योतिष के आधार पर की जाती हैं। और ज्योतिष का सामान्य ज्ञान, अपनी राशि बनाना, दूसरे की राशि को देखना, ग्रह दशा को देखना, मेरा सूर्य की दशा है तो उसका उपाय क्या है, राहु की दशा है तो उसका उपाय क्या है, उनके मंत्र क्या हैं, ये सामान्य सभी जनों के लिए हैं, क्योंकि आप उससे बहुत ज़्यादा लाभान्वित हो सकते हैं, प्रभावित हो सकते हैं। और इसके अतिरिक्त मैं आपसे ये कहूँगा कि जो ये जो पुस्तकें हैं, पुस्तकें का पुस्तकों का जो मिलना है, जैसे ये हमारे आशीष कोहली जी ने कहा है कि पंचवक्त्र मंदिर द्वार पर वहाँ पर एक पुस्तक काउंटर है, वहाँ से मिल सकती हैं। और सिटी चौक में ये गुप्ता बुक सेलर हैं, वहाँ से मिल सकती हैं। श्राइन बोर्ड में जैसे सीईओ साहब ने कहा था कि उसके मुताबिक जो श्राइन बोर्ड के स्पिरिचुअल सेंटर से भी मिल सकती हैं। और भी मैं कुछ नंबर देने में आपको इस समय असमर्थ हो रहा हूँ, शायद मैंने वो नंबर कहीं आ, आ, ये नहीं है, तो वो नंबर जो है वो मैं आपको इस समय नहीं दे पा रहा। आ, मैं नंबर आप मुझे फ़ोन करेंगे, मेरा नंबर जो है nine four one nine one three eight six zero six है, तो इसके आधार पर आप मुझे फ़ोन करें तो मैं दूसरे नंबरों को आपकी जानकारी दे दूंगा। और आप उन लोगों को फ़ोन कीजिए ये कहाँ से पुस्तक प्राप्त होगी, तो निश्चित ही आपका मार्गदर्शन उनका हो जाएगा। और मैं आशा करता हूँ कि इससे सभी लोग ज्योतिष के सामान्य ज्ञान, ज्योतिष का बहुत बड़ा ज्ञान है, सामान्य ज्ञान से जो आम जनता को चाहिए और कोई आदमी उनको आगे पीछे ना कर दे, मंत्र क्या है, कोई मंत्र गलत ना बोले, जो पूजा की विधि जो है वो गलत ना कोई करवा दे, इस विधियों को आप भली प्रकार से जानेंगे। इसके साथ साथ मैं जो वहाँ पर उपस्थित लोग थे और राजभवन के जो लोग उपस्थित थे उनका भी आभार व्यक्त करता हूँ और जेके चैनल का, मीडिया का बड़ा विशेष आभार व्यक्त करता हूँ, जिन्होंने अपने इसके माध्यम से इस बात को सर्वजन तक पहुँचाया है और सर्वजन जो है वो इससे लाभान्वित होंगे। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय माता की।
अगर आप अपने तो आपको कई सारी बातों का ज्ञान हो जाएगा। इसके लिए मैं चाहूँगा कि हिंदी।